गुड मॉर्निंग एवरीवन आज हम इस वीडियो के माध्यम से Exercise 6.5 डिस्कस करेंगे। 6.3 एंड 6.4 में हमने सीखा था कि फ्रैक्शंस को कैसे ऐड करते हैं, या एक होल नंबर है और फ्रैक्शन है उसको कैसे ऐड करते हैं। लेकिन 6.5 में हम सीखेंगे कि फ्रैक्शंस को कैसे सब्ट्रैक्ट करते हैं। तो जो क्वेश्चन वन है वो काफ़ी इजी है, क्योंकि ये लाइक फ्रैक्शंस हैं इसमें सभी, और लाइक फ्रैक्शंस होते हैं तो आपको पता है सिर्फ हमें न्यूमरेटर के साथ जो भी फंक्शन करना है वो न्यूमरेटर के साथ लगाने हैं। मतलब जो भी अगर एडिशन करना है तो न्यूमरेटर को ऐड करना है, सब्ट्रैक्ट करना है तो सिर्फ न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट, जैसे सेवन माइनस टू करना है, डिनोमिनेटर सेम है तो जो सेम होता है वो एज it is हम लिख देंगे। तो seven minus two five by fifteen, इसको फाइव से हम फाइव वन जा फाइव, फाइव थ्री जा फिफ्टीन, ये आंसर। जैसे four by five minus two by five, तो सिर्फ न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट कर दो, four minus two by five, as it is सारे thirty one by forty three minus eleven by forty three, तो सिर्फ न्यूमरेटर को thirty one minus eleven by forty three. तो ये लाइक फ्रैक्शंस हैं तो आप इसको इजीली कर सकते हैं। तो आपका फर्स्ट क्वेश्चन पूरा लाइक फ्रैक्शंस के ऊपर बेस्ड है। अब हमारा सेकंड क्वेश्चन आता है इस एक्सरसाइज का, जिसमें हमारा डिनोमिनेटर सेम नहीं है, मतलब ये अनलाइक फ्रैक्शन है और आपको इन्हें सब्ट्रैक्ट करना है। तो एज it is करना है, आपका पहला काम होता है कि आपको डिनोमिनेटर को सेम बनाना है, मतलब इनको लाइक बनाना है, और उसके बाद वहां पे हम एडिशन करते थे, यहाँ पे हम क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे लाइक बनने के बाद। तो वही दो तरीके हैं, क्या तो इसके डिनोमिनेटर को इधर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई करो, seven into five, nine into five, और इसके डिनोमिनेटर को इधर ऊपर नीचे one into nine, five into nine, तो दोनों का डिनोमिनेटर सेम बन जाएगा और आप न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट कर दोगे। या दूसरा तरीका, नाइन और फाइव का एलसीएम निकालेंगे फोर्टी फाइव, then वही नाइन को डिवाइड करेंगे पहले फोर्टी फाइव से, फाइव आया तो ऊपर नीचे फाइव, then forty five को दूसरे का डिनोमिनेटर फाइव है उससे डिवाइड करेंगे, आंसर नाइन आया तो ऊपर नीचे नाइन से मल्टीप्लाई किया। देखो दोनों के डिनोमिनेटर सेम हो गए, तो हम उनकी जगह ये लिख देंगे thirty five by forty five minus nine by forty five. अब देखो forty five forty five denominator same है तो फोर्टी फाइव एक लिख लोगे और ऊपर न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट कर दोगे thirty five minus nine twenty six. तो देखो आपको इजीली समझ आ गया होगा। दूसरे में भी आपको पहले इसको लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करना है। अब ये मैंने आपको कुछ खुद करने के लिए दिए हैं दो क्वेश्चन, ये आपको खुद सोल्व करो और इनके आंसर मैच करो। ई पार्ट में भी पहले इसको लाइक में चेंज करो, क्या तो डायरेक्ट जो होता है मेथड, नाइन को टू से करो, इलेवन को टू से मल्टीप्लाई, और इधर ऊपर नीचे इलेवन इलेवन से मल्टीप्लाई करो, या फिर एलसीएम के तरीके से करो।
Next F part same like में चेंज करो, उसके बाद सब्ट्रैक्ट कर दो। जी एच आपको खुद करने हैं, आंसर से मिलाने हैं। आई पार्ट मैंने आपके लिए सोल्व कर दिया है, वही सेम पहले लाइक में चेंज करो, दोनों तरीके आपको पता है, किसी भी तरीके से करो। जे पार्ट भी सोल्व किया है आपके लिए, बस कुछ नहीं करना, डिनोमिनेटर सेम बनाना है, किसी भी तरीके से सेम बनाओ, मतलब अनलाइक फ्रैक्शंस को लाइक बनाओ और उसके बाद सब्ट्रैक्ट कर दो। ये आपको इस एक्सरसाइज में करना है। तो ये एक्सरसाइज आपकी यहीं पे खत्म हो गई है, Exercise 6.5। मैं Exercise 6.6 भी डिस्कस कर देती हूँ इसी में, उसमें भी आ, क्योंकि वो एक्सरसाइज भी आपकी सब्ट्रैक्शन के ऊपर ही बेस्ड है। तो Exercise 6.6 में आपको क्या करना है कि वही जैसे मैंने होल होल प्लस, हमारा एक होल नंबर था और एक फ्रैक्शन था, उनको ऐड कैसे करते हैं वो समझाया था। यहाँ पे होल नंबर और फ्रैक्शन को सब्ट्रैक्ट कैसे करते हैं वो समझना है। तो होल नंबर को आपको फ्रैक्शन में लिखना तो आ ही गया है, six by one minus three by eight, तो ये सेम वही तरीका बन गया जो आपने 6.5 में किया है कि भाई पहले इनको लाइक फ्रैक्शन में कन्वर्ट करो और फिर सब्ट्रैक्ट कर दो। तो सेम वही है, होल नंबर है, उसको आप लिख सकते हो seven by one minus two by three, nine by one minus one by seven, और उसके बाद सेम प्रोसीजर जो 6.5 में किया है। अब वही एक दूसरा तरीका आ गया कि एक होल नंबर है और एक मिक्स्ड फ्रैक्शन है, तो होल नंबर को क्या लिख सकते हो फ्रैक्शन में फाइव बाई वन, और मिक्स्ड फ्रैक्शन को भी फ्रैक्शन में चेंज कर सकते हो three into three plus two by three, तो nine plus two by three. तो ये देखो मिक्स्ड को भी फ्रैक्शन में चेंज कर लो, होल को भी फ्रैक्शन में कर लो, और उसके बाद सेम उसी तरीके से इसको सोल्व करो, पहले इसको लाइक फ्रैक्शन में बनाओ और फिर सब्ट्रैक्ट कर दो। तो ये आपका 6.6 का क्वेश्चन वन सेम इसी तरीके से है। और क्वेश्चन टू जो है 6.6 का, उसमें क्या है, आपको दोनों मिक्स्ड फ्रैक्शन दे रखे हैं, तो पहले इन दोनों को आपको फ्रैक्शन में चेंज करना है, then आपको आगे इनको सेम बनाना है। किसी भी तरीके से बना लो, चाहे एलसीएम लेके बना लो, चाहे फोर को इधर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, इसके डिनोमिनेटर को इधर ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो, डिनोमिनेटर सेम बन जाएगा और न्यूमरेटर को सब्ट्रैक्ट कर दो। तो जो क्वेश्चन टू है 6.6 का, वो सभी उसके पार्ट्स ऐसे ही हैं दोनों, क्योंकि मिक्स्ड में दे रखे हैं, तो आपको क्या करना है, पहले उनको फ्रैक्शन में चेंज करना है, then आपको उनको सोल्व करना है, ठीक है, then subtract करना है, पहले उनको फ्रैक्शन। तो 6.6 का क्वेश्चन टू सारे इसी पे बेस्ड हैं, दोनों आपके मिक्स्ड में मिलेंगे, तो पहले आपको उन्हें फ्रैक्शन में चेंज करना है, then solve करना है। कुछ क्वेश्चंस के मैंने आगे लिखा हुआ है कि आपको आगे स्वयं, ये मैंने कुछ हाफ सोल्व कर दिए तो आगे इसको खुद सोल्व करना है, यहाँ कहीं पे लिखा हुआ है स्वयं करें तो उनको भी आपको खुद सोल्व करना है। तो मैं आशा करती हूँ आपको Exercise 6.6 एंड 6.5 जो कि सब्ट्रैक्शन के ऊपर बेस्ड हैं वो अच्छे से समझ आई होंगी। Thank you.